हेमू उर्फ हेमचंद्र, hemu विक्रमादित्य अथवा हेमचन्द्र विक्रमादित्य, निधन 5 नवंबर 1556 हिंदू कमांडर थे जो पहले एक सामान्य रूप में सेवा के मुख्यमंत्री के आदिल शाह सूरी के सूरी वंश में एक अवधि के दौरान भारतीय इतिहास जब मुगल और अफगान पूरे उत्तर भारत में सत्ता के लिए होड़ में थे। उन्होंने पंजाब से बंगाल तक उत्तर भारत में अफगान विद्रोहियों और आगरा और दिल्ली में हुमायूं और अकबर की मुगल सेनाओं से लड़ा। आदिल शाह के लिए 22 लड़ाई जीती। हेमू ने 7 अक्टूबर 1556 को दिल्ली की लड़ाई में अकबर की मुगल सेना को हराने के बाद शाही स्थिति का दावा किया और विक्रमादित्य की प्राचीन उपाधि धारण की जिसे अतीत में कई हिंदू राजाओं ने अपनाया था। एक महीने बाद हेमू पानीपत की दूसरी लड़ाई के दौरान एक मौका तीर से घायल हो गया और बेहोश हो गया। इसके तुरंत बाद अकबर के रीजेंट बैरम खान ने लगभग मृत हेमू का सिर काट दिया। हेमू के प्रारंभिक जीवन के समकालीन लेख उनकी विनम्र पृष्ठभूमि के कारण खंडित हैं और अक्सर पक्षपाती होते हैं, क्योंकि वे मुगल इतिहासकारों जैसे बदाऊनी और अबुल फजल द्वारा लिखे गए थे जिन्होंने अकबर के दरबार में सेवा की थी। आधुनिक इतिहासकार उनके परिवार के पैतृक घर और जाति पाँच और उनके जन्म के स्थान और वर्ष पर भिन्न हैं। आमतौर पर यह स्वीकार किया जाता है कि उनका जन्म सीमित साधनों के एक हिंदू ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उन्होंने अपना बचपन दिल्ली के दक्षिण पश्चिम में मेवात क्षेत्र के रेवाड़ी शहर में बिताया। अपने परिवार की आर्थिक स्थिति के कारण हेमू ने कम उम्र में एक व्यापारी के रूप में काम करना शुरू कर दिया, या तो एक हरे किराने के रूप में या नमक बेचने वाला। प्रमुखता के लिए उदय। हेमू के शुरुआती करियर का विवरण अस्पष्ट है और इसमें बहुत सी अटकलें शामिल हैं। साल्टपीटर के विक्रेता के रूप में अपनी शुरुआत के बाद कहा जाता है कि वह बाजार में एक व्यापारी या तौलने वाला था। 1545 में शेर शाह सूरी की मृत्यु के बाद उनका पुत्र इस्लाम शाह सूर साम्राज्य का शासक बना और उसके शासन के दौरान हेमू अपने बेल्ट के तहत कुछ सैनिक अनुभव के साथ दिल्ली में बाजार का अधीक्षक बन गया। कहा जाता है कि हेमू को बाद में खुफिया प्रमुख और डाक अधीक्षक नियुक्त किया गया था। अन्य स्रोत भी उन्हें शाही रसोई के सर वेक्षक के रूप में रखते हैं। इस्लाम शाह, जो अफगान अधिकारियों के साथ हिंदुओं को कमान में रखना पसंद करते थे ताकि वे एक दूसरे की जासूसी कर सकें, हेमू के सैनिक गुणों को पहचाना और उन्हें एक उच्च पदस्थ अधिकारी के बराबर जिम्मेदारियां सौंपी। हेमू को मनकोट के पड़ोस में हुमायूं के सौतेले भाई कामरान मिर्जा की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए भेजा गया था। इस्लाम शाह की मृत्यु 30 अक्टूबर पंद्रह और उसके बाद उसका बारह वर्षीय बेटा फिरोज खान, जो उसके चाचा आदिल शाह सूरी द्वारा उसके प्रवेश के तीन दिनों के भीतर मार डाला गया था। हालाँकि नया शासक राज्य के मामलों की तुलना में आनंद की खोज में अधिक रुचि रखता था, लेकिन हेमू ने आदिल शाह के साथ अपने भाग्य को फेंक दिया और उनकी सैन्य सफलताओं ने उन्हें मुख्यमंत्री और राज्य के सामान्य पर्यवेक्षक के पद पर पदोन्नत किया। अबुल अफजल के अनुसार हेमू ने शाह के दरबार में सभी नियुक्तियाँ और बर्खास्तगी और न्याय का वितरण किया। शेर शाह सूरी की मृत्यु के बाद हेमू एक अत्यधिक सक्षम नागरिक प्रशासक होने के साथ साथ अफगान पक्ष में सबसे अच्छा सैन्य दिमाग भी था। उन्हें आदिल शाह के विरोधियों के खिलाफ 22 लड़ाई लड़ने और जीतने के लिए जाना जाता है। इनमें से कई लड़ाइयाँ उन अफगानों के खिलाफ थीं जिन्होंने आदिल शाह के खिलाफ विद्रोह किया था। इनमें से एक इस्लाम शाह के दरबार के सदस्य ताज खान कर्रानी थे, जिन्होंने आदिल शाह की सेवा करने के बजाय अपने अनुयायियों के साथ ग्वालियर से पूर्व की ओर भागने का फैसला किया। वह चिबरमऊ में हेमू से आगे निकल गया और पराजित हो गया, लेकिन किसी तरह भागने में सफल रहा और लूट लिया और चुनार के लिए अपना रास्ता लूट लिया। हेमू ने फिर से पीछा किया और चुनार में कर्रानी से लड़ा और एक बार फिर विजयी हुआ। हालाँकि जैसे चिबरमऊ में कर्रानी ने उसे फिर से पर्ची दी, हेमू ने आदिल शाह को चुनार में रहने के लिए कहा और पूरे बंगाल में कर्रानी का पीछा करने के लिए आगे बढ़ा। 23 जुलाई 1555 को आदिल शाह के बहनोई सिकंदर शाह सूरी पर हुमायूं की जीत के बाद मुगलों ने अंततः दिल्ली और आगरा को पुनः प्राप्त कर लिया। 26 जनवरी 1556 को जब हुमायूं की मृत्यु हुई तब हेमू बंगाल में था। उनकी मृत्यु ने हेमू को मुगलों को हराने का एक आदर्श अवसर दिया। उसने बंगाल से एक रैपिड मार्च शुरू किया और बयाना, इटावा, संभल, कालपी और नारनौल से मुगलों को खदेड़ दिया। आगरा में राज्यपाल ने शहर खाली कर दिया और हेमू के आक्रमण की बात सुनकर बिना किसी लड़ाई के भाग गए। इसके तुरंत बाद हेमू की सबसे उल्लेखनीय जीत मुगलों के खिलाफ तुगलकाबाद में हुई।